हाँ तो भाई स्वागत है जनता का हमारे नए एपिसोड में और आज के एपिसोड में हमारे साथ जो मौजूद हैं वो हैं Vastu expert, साथ ही साथ इनको एक्सपीरियंस है ब्लैक मैजिक का भी और भाई को बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है न्यूमरोलॉजी में, एस्ट्रोलॉजी में। तो अ, स्वागत करते हैं हमारे भाई का Shubham Sharma ji, welcome to the podcast.
कैसे हो भाई? बहुत दूर से आए हो आप।
यार ऐसे दूर नहीं, अपना चलता रहता है। बाकी अब आप लोगों के साथ संबंध पहले से तो आ गए यार।
हाँ।
भाई बिफोर वी बिगिन मैं चाहता हूँ कि अ, आप अभी ऑफ कैमरा बता रहे हैं कि आपके साथ में कुछ हॉरर एक्सपीरियंस हुए थे।
यार देखो हॉरर एक्सपीरियंस,
मैं चाहता हूँ पहले वो डिस्कस करते हैं क्या एक्सपीरियंस करा आपने और भाई अपनी जनता को भी बताओ।
देखिए हॉरर एक्सपीरियंस का मतलब ना, आ, सबसे पहली बात तो जैसे कि मैं आजकल सुनते रहता हूँ, आजकल ये बड़ा ट्रेंडिंग है कि भूत की बातें, बिल्कुल सही है। बट एक चीज़ मैं क्लियर यहाँ का ये करना चाहूँगा कि जो भूत वर्ड है वो एक मैन मेड वर्ड है, ठीक है। जो भूत बनाया गया कि हमने भूत देखा है, हमारे साथ भूत की कुछ चीज़ें हुई, वो एक मैन मेड वर्ड है, ऐसा मैं मानता हूँ। और ये सही भी है कुछ, क्योंकि कहीं भी आप अगर पुराण वगैरह कहीं भी जाएँ, एंशिएंट टाइम कहीं भूत का चर्चा नहीं है। भूत नहीं होता है एक्चुअली, आत्माएं होती हैं, डेफिनेटली होती है, जो अपन सोल रहता है बॉडी का, आत्मा बिल्कुल होती है।
हाँ।
और जैसे कि अपन कह सकते हैं कि असुर होते हैं, राक्षस होते हैं, प्रेत होते हैं। तो जो एक्चुअली जो भूत भूत करते हैं ना, वो प्रेत की बातें करते हैं, और प्रेत इन सब चीज़ों में से सबसे ज़्यादा डेंजरस होता है। तो ये सारी एक दूसरे से कनेक्टेड इंटरलिंक किया है, बट इनका जगह अलग अलग है। जैसे कि अपन बात कर ले, और हर चीज़ के पीछे एक लॉजिक है। मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि यार मैं कभी वहम पे रह के ना काम किया हूँ ना किसी को समझाता हूँ। हमेशा एक चीज़ के पीछे लॉजिक ढूंढिए, ज़्यादा बेटर रहता है, क्योंकि लॉजिक ढूंढने में सबके लिए अच्छा रहता है यार। तो जैसे कि अगर बात कर लेते हैं असुर की, तो बाय द नेम सेज असुर, सुर मतलब क्या, जिसका कोई सुर ना हो। और असुर जो होते हैं वो ज़मीन के नीचे पाए जाते हैं, पाताल पे पाए जाते हैं। और इसलिए ऐसे जैसे कि मेरे साथ भी कई जो घटनाएं हुई हैं वो भी मैं बताऊंगा, असुर की मेन रिलेटेड हुई है, पाताल से रिलेटेड घटनाएं हुई हैं। तो एक्चुअली होता क्या है ना कि ज़मीन के नीचे एक वेवी पैटर्न चलते रहता है, जिसे हम साइंस पे जियोपैथी स्ट्रेस कहते हैं। तो वो एक वेव में चलता है, स्पायरल के मोशन पे चलता है वो, और वहाँ से ही मेन जन्म होता है असुर का। देखिए कोई भी अगर साउंड हम कोई एक म्यूजिक सुन रहे हैं, वो प्रॉपर साउंड में होगी, प्रॉपर ट्यूनिंग में होगी, हमें बहुत अच्छी लगेगी। एट द टाइम उसकी ट्यूनिंग खराब होएगी, वो असुर हो जाएगी, मतलब उसका सुर खराब होगा, वो हमें डिस्टर्ब करेगी। और यही रीज़न है कि असुर हमें डिस्टर्ब करता है। और यदि हम बात कर लेते हैं राक्षस की, तो राक्षस का भी अब लॉजिक निकालिए आप, राक्षस कहाँ से आया? राक्षस जो नाम डिराइव हुआ है, राक्षस एक्चुअली हुआ है डिराइव रक्षक से, सेवियर से। आप मुझे एक बात बताइए ना, आप लोग तीनों यहाँ पर साथ बैठा है, आप कभी भी जब से होश संभाले हम सब कभी ये नहीं सुने होंगे कि राक्षस ने किसी महल पे गए राजा पे अटैक कर दिया, किसी शहर पे गए या फिर उस समय के एंशिएंट टाइम में जो टाउन हुआ करते थे वहाँ गए उन पे अटैक कर दिया, कभी नहीं सुना होगा। हमने यही स्टोरी सुनी होगी कि जंगलों में राक्षस ने ऋषि मुनियों पे अटैक कर दिया।
तो है ना, तो इसका जो लॉजिक है वो क्या है, जो राक्षस है वो रक्षक रहते हैं, वो जंगल के, उनका एक पर्टिकुलर एरिया रहता है, एक पर्टिकुलर जोन रहता है। तो जैसे जंगल हो गया, हिमालयन रेंज हो गया या माउंटेन रेंज, मतलब एकांत शांत जगह, वो म-, इंसान के बीच अपने बीच नहीं आते हैं राक्षस। तो at the time ancient story में भी आप लोगों ने यही सुना होगा कि भैया ऋषि मुनि, ऋषि मुनि शांत जगह ढूंढते हैं अपना मेडिटेट करने के लिए, यज्ञ करने के लिए, वो जाते थे जंगल। अब वो भैया चल दिए राक्षस के एरिया में, उनके जोन पे चले गए, तो अब वो तो राक्षस नहीं सह गया यार, तो फिर वो उनको परेशान करता था। फिर ऋषि मुनि क्या करते थे, अनुष्ठान करते थे। आई एम रिपीटिंग, पूजा नहीं अनुष्ठान। पूजा और अनुष्ठान में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। पूजा जो अपन नॉर्मल करते हैं जो भी धर्म से, वो पूजा कहलाती है। अनुष्ठान मतलब क्या होता है ना कि ग्रुप ऑफ पीपल या ग्रुप ऑफ पंडित्स जब एक सेम मंत्र को चैंट करके उस देवता की फील्ड को उजागृत करते हैं, क्योंकि भैया राक्षस है उनसे कौन लड़ पाएगा, ऋषि मुनि तो लड़ नहीं पाएंगे, तो वो उस देवता को इवोक करके फिर उन्हें वो कहते हैं हेल्प मांगते थे कि भैया हमें बचाओ राक्षस से। तो ये हो गया राक्षस का। असुर का भी मैंने आपको बताया। प्रेत जो होता है, प्रेत सबसे डेंजरस चीज़ होता है। I don't know कितने लोगों का हुआ होगा सामने नहीं होगा, बट वो सबसे डेंजरस होता है। वो डेंजरस इसलिए नहीं होता है कि वो आपको कुछ हार्मफुल पहुंचा दे। एक्चुअली प्रेत कभी भी आपको कोई हार्म डायरेक्टली नहीं कर सकता, क्योंकि उनके पास कोई physical बॉडी नहीं होती है। अपन लोग जैसे किससे किस लड़ाई हो गई, अपन सीधा हाथ छूटता है, अपना ब्रेन मैसेज देता है अपनी बॉडी को, हाथ छूटता है। उनके पास ब्रेन ही नहीं होता है, उनके पास एक physical बॉडी नहीं होती। बट उनका क्या काम रहता है ना, वो आपको मेंटली इतना ज़्यादा टॉर्चर कर देंगे, इतना ज़्यादा टॉर्चर कर देंगे कि जितने भी आप एग्जॉर्सिज्म के केसेस सुनते हैं, एक्चुअली साइंस उसको क्या कहता है कि ये मेंटली डिसऑर्डर से गुजर रहा है, ये परेशान है, बंदा है बंदी, और उसी को अगर आप गांव या कहीं इस टाइप के में चल देंगे तो उसको प्रेत का साया कहा जाता है। तो प्रेत उसे डायरेक्टली हार्म नहीं पहुंचाता है, बट वो उसको इतना ज़्यादा मेंटल टॉर्चर कर देता है, इल्यूजन्स बढ़ने लगते हैं, राहु उसका पूरा खत्म।
एक्सॉर्सिज्म में ये भी तो होता है कि पॉजिटिव एनर्जी भी तुम्हारे अंदर आती है, वो भी तो इसी का पार्ट होता है ना।
आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा,
जैसे कहते हैं कि वो भी तो एक्सॉर्सिज्म का पार्ट होता है कि माता रानी आ गई हैं, कोई देवता आ गया है।
कुल देवता आ गए।
डेफिनेटली मैं आपको बताता हूँ, अपनी जो ह्यूमन बॉडी है उसका एक पर्टिकुलर ऑरा है, ये हम सब जानते हैं, आप लोग भी जानते हो, ठीक है। वो ऑरा हमारा एक न्यूट्रल फील्ड में रहने का है। कुछ भी चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्सेस में भी प्रॉब्लम करती है, नीचे तो प्रॉब्लम करेगी ही करेगी। तो जो कुल देवता वगैरह रहता है, आपने आप लोग एक्सपीरियंस किए होंगे, हमने से हर कोई किया है, जब हम कोई बहुत बड़े मंदिर जाते हैं, कुल देवता के मंदिर चले गए या कोई एक बहुत बड़ा एक मतलब अनुष्ठान वाला जगह चल देते हैं मंदिर, वहाँ मंदिर जाने से पहले बहुत सोचते हैं आज भगवान से ये मांगेंगे, ये मांगेंगे, वो मांगेंगे। एट द टाइम मूर्ति के सामने पर तो हमारा माइंड ब्लैंक हो जाता है। आपने कभी रीज़न सोचा है? उस मूर्ति पे या उस स्ट्रक्चर पे इतना ज़्यादा पावर रहती है कि वो आपको माइंड ब्लैंक कर देती है, आपका दिमाग काम नहीं करता है। तो सेम केस जो आपने कह रहे हो ना कि किसी के ऊपर देवी आ जाती है, तो वो भी इतना ज़्यादा पावरफुली इवोक हो जाता है कि उसको वो मेंटेन बैलेंस कर ही नहीं पाता है। आप लोगों ने सुना होगा कि जो बड़े-बड़े मतलब एक लेवल क्रॉस कर चुके एक ऋषि मुनि रहते हैं, जो नॉर्मल ऋषि मुनि की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो शायद नॉर्मल ह्यूमंस के बीच ही नहीं रहते हैं, शायद हिमालय में चले जाओ तो आपको मिल जाएंगे वो। वो कभी भी अपने फीट टच पैर पड़ने नहीं देते हैं।
उस पैर पड़ना जो अपन
क्या मतलब? अच्छा, बेसिकली पैर
पैर नहीं छूने देते।
प्रणाम करते हैं ना, उनके नहीं छू सकते हैं।
नहीं छू सकते उनके।
अब उस पर लोगों ने बहुत सारे मिथ्स बना दिए हैं। पहला मिथ तो जो मैं सुनने को आता हूँ वो ये बना दिया, क्योंकि देखो पैर छूने से एनर्जी ट्रांसफर होती है। लेट अस सपोज अपन लोग का कोई गुरु है तो अपन उनके जब फीट टच करेंगे वो आशीर्वाद देगा, उनकी एनर्जी ट्रांसफर होगी। तो जो एकदम सिद्ध पुरुष रहते हैं वो पैर छूने नहीं देते। क्यों नहीं देते? सिर्फ यही रीजन रहता है कि उनकी एनर्जी अपने में ना आ जाए, और इसलिए नहीं कि वो अपनी एनर्जी देना नहीं चाहते, इसलिए क्योंकि उनकी एनर्जी अपन लोग बियर ही नहीं कर पाएंगे यार। तो जो सेम आप बोले ना कि जो माता आती है वो आती, तो वो वही होता है कि उस एनर्जी फील्ड को वो झेल नहीं पाता है और उसको न्यूट्रलाइज करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। और सेम ऐसा नेगेटिविटी के साथ भी होता है। चलिए ये तो पॉजिटिव एनर्जी के साथ मैंने बता दिया। आपने देखा होगा कि जहाँ कहीं जिसको आजकल के समय में बेसिकली कहा जाता है भूत भगाना, कहीं मंदिरों में या जैसे मेहंदीपुर बालाजी में भी सुना होगा, देखा होगा। रिसेंटली मैं बागेश्वर धाम गया था, वहाँ भी मैंने देखा। जब इस फील्ड की मुझे नॉलेज नहीं थी तब मैं उसे literally to be very honest मजाक समझता था, मतलब एक्टिंग करते होंगे लाइक that, कुछ जगह शायद करते होंगे, बट ट्रस्ट मी जो बालाजी में मैंने देखा, मेहंदीपुर बालाजी नहीं, बागेश्वर धाम वाला बालाजी, जो बालाजी सरकार जो ट्रेंड पे है अभी बहुत ज़्यादा, उनके वहाँ पर मैंने देखा और उस चीज़ को फील किया यार। लोग मजाक कब समझ लेते हैं पता है कि वो वाइब्रेट कर रहा है, वो हिल रही, सर हिला रहा है, मजाक कर रहा होगा या एक्टिंग कर,
बट वो सच में है।
चीज़ें ऐसी भी तो हो रही ना सोशल मीडिया पे, ये जो हिलने वाला वाइब्रेशन वाले बहुत फेक केसेस बाहर आ रहे हैं, तो वहाँ से फिर ऑडियंस अपने ओपिनियंस बनाती है।
फेक हो रहे हैं एग्जैक्टली। बिल्कुल देखो फेक हो रहे हैं यार, पर ना देखो किसी भी चीज़ की कॉपी कब बनती है? जब वो चीज़ एक बार ओरिजिनल रहती है। आईफोन की कॉपी मार्केट में कब बिकती है? जब एक बार ओरिजिनल आईफोन रहेगा तभी उसकी कॉपी बनेगी। तो अगर कोई चीज़ फेक बनी तो वो चीज़ ओरिजिनलिटी को डिराइव करके बनी होगी।
एग्जैक्टली।
तो फेक को तो चलिए अपन लोग उतना काउंट नहीं करते क्योंकि वो अपने कोई काम का नहीं, बट इसके जो पीछे ओरिजिनल वाले के पीछे का लॉजिक मैं आपको समझा दूं। लेट अस सपोज किसी के ऊपर प्रेत का साया है, साइंस उसको बोलता है मेंटली डिसऑर्डर है, जो कि वाकई में है, क्योंकि मैंने जैसे कि कहा कि प्रेत आपको कभी फिजिकली परेशान कर ही नहीं पाएगा, वो आपको मेंटली टॉर्चर कर देगा कि आप खुद में परेशान हो जाओगे। ठीक है, मेडिकल इलाज चल रहा है, अच्छी बात है। एट द टाइम अपन आते हैं भूत भगाने वाले टॉपिक पे। तो जब आप कहीं भी इस टाइप की जगह में देखे होंगे कि वो मंदिर या कहीं भी बैठे हैं, जैसे अगर बागेश्वर धाम की बात कर लो, एक पेड़ है, उसके पास बैठ के वो सर हिला रहे हैं, मतलब वाइब्रेट हो रही पूरी बॉडी। उसका रीज़न और उसका लॉजिक मैं बता रहा हूँ। कोई एक पर्टिकुलर इंसान है जो कि मेंटली डिसऑर्डर्ड या फिर प्रेत का साया सोकॉल्ड जो भी है, मतलब वो इंसान पूरी तरीके से नेगेटिव है, समझ रहे हो। तो जब वो उस पवित्र जगह पे जाता है, वहाँ की ऑरा अलग रहती है, मंदिर की ऑरा फील्ड बहुत अलग रहती है। आप कभी नोटिस करिएगा, आप एकदम ज़्यादा लो फील कर रहे हो, कुछ मत करो, मंदिर चले जाओ। और जब मैं मंदिर का हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि मैं हिंदुइज्म को ऐसे नहीं यार, हर जाति धर्म बराबर है, जिस भी जात धर्म से आप बिलोंग करते हैं वहाँ चले जाओ, गुरुद्वारे चले जाओ, मस्जिद चले जाओ, वहाँ की ऑरा फील्ड बहुत अलग रहती है। तो एट द टाइम वो भूत भगाने वाला जो सीन है उस पॉजिटिव एरिया में पहुंचता है, तो उसके अंदर उस ऑरा फील्ड का इतना ज़्यादा सॉलिड प्रभाव पड़ता है ना कि उसके अंदर से वो नेगेटिविटी बाहर आती है। और एट द टाइम वो नेगेटिविटी बाहर आती है, इसी रीजन से उसका बॉडी पूरा वाइब्रेट होता है।
तो जो अपन लोगों ने कहा ना कि वो भूत भगाने वाला वाइब्रेट क्यों, आफ्टर इफेक्ट कह सकते हैं एग्जैक्टली।
तो ये बेसिकली आफ्टर इफेक्ट है जो आता है लोगों में कि बॉडी हिलने लग जाती है और वाइब्रेट करने लग जाती है। तो को, कोई रियल एक्सपीरियंस हुआ आपके साथ वो बताओ।
देखिए मैं जो Vastu बेसिकली मेरा जो मेन एक्सपर्टी, वैसे तो मैं बहुत सारी न्यूमरोलॉजी भी एस्ट्रोलॉजी, बट बेसिकली मेरा वर्कआउट रहता है Vastu में, क्योंकि Vastu का रीज़न भी ये है ना यार कि आप एक चीज़ से काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो।
हाँ।
न्यूमरोलॉजी से लेट अस सपोज आप मेरे पास है कि आप शुभम भाई अब बताइए मेरा नाम ऐसा वैसा, तो मैं सिर्फ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ। एट द टाइम मैं Vastu करूँगा तो आपकी एक प्रॉब्लम नहीं और जितनी प्रॉब्लम होंगी वो भी सॉल्व होंगी। तो ये तो क्या मैं Vastu को क्यों मेजर अपना मान के चलता हूँ। अब आपको केस का बात बताऊँ, देखो बहुत से केसेस ऐसे सुने होंगे, भूत बंगला, हॉन्टेड हाउस, हॉरर हाउस, और उस पर वर्कआउट भी होते हैं। कई लोग साइंटिफिक तरीके से जाते हैं, जैसे हम Vastu expert लोग को बुलाते हैं, कई लोग वो बाबा पंडितों के पास भी जाते हैं। मैं किसी को डिनाई नहीं कर रहा हूँ यार, देखो बाबा पंडित को मैं आज तक टू बी वेरी ऑनेस्ट कभी झूठा बोला ही नहीं हूँ। उसका रीज़न ये है, देखो उनकी प्रसिद्धि इसलिए थोड़ी कम हो गई है ना। आप एक चीज़ नोटिस करिए, आपके फ़ोन में एक ऐप जो रहता है वो भी हर हफ्ते एटलीस्ट अपडेट रहता है। अब अपडेट होता है ना ऑटोमेटिकली या जो भी। ये जो बाबा पंडित हो गए ना, जिनको लोग सो कॉल्ड ढपोसला बोलते हैं, वो एक्चुअली ऐसे नहीं है। वो क्या गलती कर ली है ना, वो अपने आप को अपग्रेड नहीं किए, ठीक है। तो वो अब आपके पास अपग्रेडेड वर्जन है ही नहीं, तो आप उसे सॉल्व कैसे कर पाओगे, है ना। प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए नया अप्रोच की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और मैं ऐसे केसेस संभाल चुका हूँ। पर्सनल अगर एक्सपीरियंस की बात करूँ, रिसेंट की बात है, कुछ मैंने पहले की दिल्ली आना जाना होता रहता, जैसे मैं कहा तो जयपुर गया था, फ्रेंड दिल्ली से ही मैं आया था, वहाँ से दिल्ली का काम निपटाया, बहुत ज़्यादा टायर्ड था, तीन दिन का काम था मेरा। यहाँ Vastu के उससे आया था काम से, वो फैक्ट्री विजिट करते करते सर दर्द हो जाता है यार। तीन दिन के बाद मैं फिर जयपुर गया फ्रेंड से मिलने, थोड़ा आराम करेंगे बोल के। तो उसका ऑफिस था, तो मैं एक प्रॉपर्टी जो हमारी बुक थी वहाँ पर रुकने के लिए मैं पहले पहुँचा। तो प्रॉपर्टी इन द सेंस वो होटल नहीं था, जैसे कि वो एक पर्सनल अपार्टमेंट टाइप का होता है ना, एयरबीएनबी वगैरह चलता है जो, उस टाइप का था।
हाँ हाँ हाँ।
तो मैं गया वहाँ पर, और मैं मतलब ये लिटरली एक एक चीज़ सही बता रहा हूँ ना इसमें मैं, मतलब ऐसे कोई और अपन जानते हैं रॉ चल रहा है चीज़ें। तो मैं वहाँ पर गया, मैं इतना ज़्यादा थका हुआ था तीन दिन से कि लिटरली मैं कुछ नहीं समझा। मैं गया, डोर ओपन किया, जो भी प्रॉपर्टी चेक इन किया, डोर ओपन किया, सामान इधर उधर रखा, मैं चेंज भी नहीं किया, मैं सो गया।
तो भाई आप कितने लोग थे?
मैं अभी तक अकेला हूँ मैं, ठीक है, आगे आ रहे हैं, ऐड ऑन हो रहे हैं। अभी तक अकेला मैं गया, सो गया। मेरे फ्रेंड आए लगभग साढ़े तीन चार बजे दोपहर में, वो आए, मिले, थोड़ा सा मैं नॉर्मल चिल आउट किया, बातचीत की। अच्छा जो होता है ना कि देखो कोई कोई इंसान रहता है जिनको एनर्जी बहुत जल्दी फील हो जाती है। एक्चुअली फील सबको होती है बट हम नोटिस नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि एनर्जी अपन सबके पास इक्वल है, सब जगह इक्वल एनर्जी फ्लो हो रही है, बट कोई उसे जल्दी फील कर ले रहा है, कोई नहीं कर पा रहा है।
तो मेरे को थोड़ा सा ऐसा फील हुआ कुछ चीज़। अब ऐसे कोई चीज़ फील हुआ इसका ये मतलब नहीं कि मुझे कोई परछाई दिख गई, आत्मा दिख गई, ऐसा नहीं। बट एक ना कोई एक कभी भी आप एक नेगेटिव ऑरा फील्ड में जाओगे ना तो सबसे पहली चीज़ जो आपके साथ होगी वो एक बहुत ज़्यादा कंप्रेस्ड फील होगा, पैक पैक फील होगा, आप खुलापन नहीं महसूस कर पाओगे। दूसरी जो चीज़ होगी आपको हेडेक होने लगेगा धीरे धीरे, एक बार में नहीं बट ना सर भारी, जिसको रनिंग लैंग्वेज में अपन बोलते हैं ना सर भारी लग रहा है आज। तीसरी जो चीज़ होगी आपका बैक पेन होना स्टार्ट हो जाएगा धीरे से। ये इंसान नोटिस बहुत टाइम बाद करता है। तो ये सब कुछ हल्के से मुझे फील हुआ, मैं नोटिस नहीं किया। बहुत टाइम बाद हम लोग मिले थे, बातचीत किया मैं, उसके बाद जो भी बातचीत के बाद हम लोग फिर मतलब ये बेडरूम का बात है, ठीक है, उसके बाद हम लोग बातचीत वगैरह से नॉर्मल के पुरानी बात है। उसके बाद हम लोग हॉल पे आए, हॉल पे आए तो मेरा क्या मन हुआ पता नहीं, मैं उसे बताया वो चीज़ कि यार देख कुछ फील हो रहा है तेरे को वहाँ पर। तो वो नॉर्मल नॉर्मल पीपल उतना ज़्यादा, क्योंकि वहाँ उसका है ही नहीं ना। देखो पानी प्यास अपन को तब लगेगा जब हम पानी को ज़्यादा देखेंगे, तो उसका ध्यान वहाँ पर था ही नहीं।
वो अपनी मस्ती में हाँ।
एग्जैक्टली। तो नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है। तो मैं दो तीन चीज़ को ना फील कर रहा था और एनकाउंटर भी किए पड़ा था उस चीज़ को कि ये हो रहा है, बट मैं उसे डायरेक्टली बता नहीं पा रहा था यार किसी को भी काहे के लिए, क्योंकि देखो अपन चीज़ वो साइंस समझ रहे हैं, अपन नहीं डरेंगे। आप किसी नॉर्मल इंसान को बताओगे तो वो एक समझ रहे हो ना ओवर थिंक करके कुछ ज़्यादा बड़ा चीज़। उससे मैंने बताया, नहीं नोटिस किया उसने। आप मानोगे नहीं, वहाँ अगर आप लोगों ने एयरबीएनबी गए हो, गए होगे कभी, तो एयरबीएनबी का ना वो थीम एक अलग रहता है, बड़ा एक एंटीक थीम वाला रहता है, समझ रहे हो कि मतलब बहुत सॉलिड सॉलिड चीज़ें रखी होंगी, कुछ कुछ एंटीक चीज़ें रखी होंगी। पेंटिंग, मैं पेंटिंग के भी आगे टॉपिक पे आऊँगा, बट वहाँ पर ऐसे ऐसे पेंटिंग देना यार कि वो मतलब अगर आप उसके तरफ थोड़ा टाइम देख लोगे ना वो आपसे बातें करने लगेंगी, समझ रहे हो, वो चीज़ फील हुआ है वहाँ पर। और डर तो ऐसा नहीं, क्योंकि देखो वो चीज़ अब बोलते हैं ना कि शेर के साथ जो जंगल में जिसका ड्यूटी लगता है फॉरेस्ट गार्ड का, वो भी शेर से नॉर्मल इंसान इतना नहीं डरता है। थोड़ा सा डर तो नहीं कहूँगा, बट वो चीज़ ना मेरे को थोड़ा सा एक लो कर रही थी, एक मेरे एनर्जी लेवल को लो कर रही थी, क्योंकि लिटरली वहाँ पर पेंटिंग बात कर रही थी। मैंने उससे बताया कि यहाँ पर देख कुछ दिख रहा है, नहीं दो तो आँख ही तो है, मतलब वो आईज़ की पेंटिंग थी, आँख ही तो है।
तो आपने आपने मन में कोई कन्वर्सेशन करी या फिर कुछ मैसेज आया क्या आया?
एक इंटेंट होती है जो डेली मेडिटेशन करते हैं ना नॉर्मल इंसान, मैं डेली मेडिटेशन करता हूँ, 21 मिनट्स मेरा डन है, मतलब मैं दिन में डेढ़ घंटा जिम करूँगा, 21 मिनट मेडिटेशन करूँगा। संडे को छूट जाता है, ट्रैवलिंग के समय कभी कभार मेडिटेशन भी छूट जाता है। नॉर्मल इंसान जब रहता है ना, और मेडिटेटिव इंसान जो रहता है उसकी एक ना एनर्जी लेवल अलग रहती है, वो चीज़ों से बातें, एनर्जी से कन्वर्जेशन करना। मैं Vastu करने कभी भी किसी के घर जाता हूँ, मैं क्लाइंट से बाद में बात करता हूँ, पहले वहाँ की ज़मीन से बात होती है मेरी। अब बात मतलब अब लोग इसको एक मतलब एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक की वो वाली बात नहीं यार, एक एनर्जी मैसेंजर मतलब एग्जैक्टली, इसे ही तंत्र के भाषा में इसे एक मतलब यक्षिणी सिद्धि शक्ति कहा गया है।
फील हो जाती है।
जो पुराने जमाने के ओरिजिनल तांत्रिक हुआ करते थे, सो कॉल्ड बाबा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, बाबा पंडितों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो ओरिजिनल तांत्रिक हुआ करते थे, क्योंकि मेरा कोर तंत्र है, ठीक है, उसे मैंने कुछ रीज़न से स्टॉप कर दिया एक समय के बाद। तो वो एक शक्ति को सिद्ध किया जाता था, उसे आप अपने सिस्टर के रूप में, अपनी मदर के रूप में या फिर अपनी वाइफ के रूप में अलाउ करते थे। अब वही चीज़ अपग्रेड हुई, जैसे कि मैंने कहा ऐप अपग्रेड होता है, वही चीज़ अपग्रेड होके आज हम उस चीज़ को बोलते हैं इंट्यूशन। इंट्यूशन सुने होंगे आप लोग, दो तरह की इंट्यूशन होती है। एक विजडम इंट्यूशन होती है जो ऊपर से आती है, जो विजडम भगवान गॉड अल्लाह जो भी एक देता है हमें सुपर नेचुरल पावर के थ्रू, वो एक इंट्यूशन होती है। दूसरी जो इंट्यूशन होती है वो गट फीलिंग होती है। अपन ने रनिंग लैंग्वेज में कहा ना यार आज मेरी गट कह रही है ये नहीं करना चाहिए, वो एक मैसेज दे रहा है आपका बॉडी आपको, तो वो मैसेजिंग में कन्वर्जेशन चल रहा था, समझ रहे हो। और सिर्फ फोटो से नहीं, बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जहाँ पर वो चल रहा था, बट ठीक है वो मैंने उसका भी ध्यान अलग ना हो जाए बोल के कुछ ऐसा डिस्कशन नहीं किया। बट एक चीज़ आप नोटिस किए होंगे, आपने राजस्थान का भानगढ़ फोर्ट सुना है, सुना होगा आप लोगों ने कि भूत प्रेत ऐसे रहते हैं वहाँ पर। शायद आई डोंट थिंक सो कि किसी ने भूत प्रेत को एनकाउंटर किया होगा, बट वहाँ पर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है। और नेगेटिविटी का एक पहला चीज़ ये है कि आप नेगेटिव जगह में चले जाओगे, आज अपन लोग तीन चार पाँच लोग बैठे हैं, सब लोग नॉर्मल कन्वर्जेशन चल रहा है, क्योंकि यहाँ का ऑरा बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। एट द टाइम हो सकता है हम एक नेगेटिव ऑरा फील्ड में बैठे रहते हैं ना, कुछ समय के बाद छोटी मोटी बातों में डिस्कस करते ही करते हम लड़ाई झगड़े करने, मतलब बहसबाजी चालू करने लगते हैं, एक नेगेटिव तरफ बातें चल जाता। भानगढ़ के बोर्ड फोर्ट की बात आप बहुत एक ज़रूरी चीज़ आप, आप वहाँ नोटिस करिएगा, आप चार दोस्त भी जाएंगे ना, कोई ना कोई टॉपिक लेकर लड़ाई हो जाएगी आप दोनों के बीच, मतलब दोस्तों के बीच।
अच्छा।
तो वहाँ भी जब वहाँ पर थे, जयपुर की जो बात बता रहा हूँ, लड़ाई होनी चालू हुई हम दोनों के बीच धीरे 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 धीरे, ठीक है। लड़ाई इन द सेंस हाथापाई वाले नहीं, बहस, मतलब देखो पुरानी बातें हम पहले भी कर रहे थे, बट अब जो पुरानी बातें हो रही थी ना तो उससे लड़ाई की तरफ जा रहा था टॉपिक,
सीरियस हो रहा है मैटर।
सीरियस होते जा रहा है मैटर। ये पुरानी बातें जैसे भी जो भी होती वो ठीक है हुई। फिर मैंने जैसे तैसे मैनेज किया, बात को संभाला वंभाला। अब हुआ रात में दस साढ़े दस बज गए, टाइम निकल गया, हमने डिनर वगैरह कर लिया, दस साढ़े दस बज गए। उसके बाद जो मेरे फ्रेंड थे उसे जाना था घर, तो वो निकल गए घर, उन्हें मैंने बाहर छोड़ के आया। उसके बाद अंदर आया, फिर अपन Shubham Sharma से Vastu expert Shubham Sharma के रोल पे आ गए, क्योंकि अब अपन अकेले, किसी को डर ही नहीं, किसी को जस्टिफिकेशन ही नहीं देना है अपने को, अब अपना अपना करना है। वहाँ पर मैं गया सबसे पहला, अच्छा उसके बाद फिर अलग और में वहाँ पर चीज़ें हो रही है ना, ट्रस्ट मी, वहाँ पर मैं गया, वहाँ पर मेन मेजर प्रॉब्लम जो सबसे पहला इनकाउंटर हुआ वहाँ पर असुर का ही, जो मैंने अभी तक टॉपिक जो बोला था असुर पाताल पे रहते, वहाँ पर असुर का प्रॉब्लम था। क्यों असुर का प्रॉब्लम था? Vastu में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, आप लोगों ने शायद सुना होगा, ब्रह्मस्थल, सेंटर पॉइंट कहा जाता है। जैसे इंसान के बॉडी का सेंटर पॉइंट अपना नाभि होता है, तो वैसे ही हर घर का हर एक प्लॉट का एक सेंटर पॉइंट रहता है जिसे ब्रह्मस्थल कहते हैं। ब्रह्मस्थल बाय द नेम सेज, ब्रह्मा का मतलब क्या होता है? क्रिएटर।
वहाँ से एन नंबर्स ऑफ एनर्जी निकलती है और जिस भी जगह का ब्रह्म ब्रह्मस्थल खराब होगा वहाँ का Vastu ऑटोमेटिकली, सिर्फ Vastu नहीं, वहाँ पर गड़बड़ चीज़ें होते रहेंगी। जो भी
तो वहां पे आसानी से नेगेटिव एनर्जीज एंटर कर सकती है।
एंटर नहीं करती यार, वो ऑलरेडी होती है।
अच्छा।
ऑलरेडी वहाँ से नीचे ज़मीन की प्रॉब्लम है। पहला ब्रह्मस्थल का प्रॉब्लम जो मेरे को पहला एकदम लगा, दूसरी लाइटिंग की प्रॉब्लम, इतनी ज़्यादा डिम लाइट वहाँ पर। खैर वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा यूज़ किया, देखिए वहाँ पर वार्म वाइट लगी हुई थी, वार्म वाइट रिलैक्सेशन को बहुत अच्छा प्रोवाइड करता है आपको। आप ब्राइट लाइट में अपन यहाँ सो नहीं पाएंगे, हो सकता है ये वार्म वाइट मतलब वार्म लाइट होता ना, वार्म वाइट कलर का, तो अपन को थोड़ा नींद आता, मतलब एक एक्टिविटी बॉडी की कम हो जाती। तो उन लोगों ने अपने हिसाब से सही किया, बट ऐसे चीज़ें एनकाउंटर हुई। दूसरी जो चीज़ें एनकाउंटर हुई, जैसे कि मेरा सर भारी लग रहा था, डिनर वगैरह करने के बाद का बात बता रहा हूँ ना, ये सर भारी अभी भी लग रहा है मेरा। मैं गया किचन घुसा, किचन में वहाँ पर ऑटोमेटिक लाइट होता है, एयरबीएनबी में आपने देखा होगा, एंटर करोगे जल जाएगा, बाहर आओगे वो बंद हो जाएगा कुछ मिनट बाद। वो वाली लाइट थी वहाँ पर, एंटर किया, जला लाइट, चाय बना रहा हूँ मैं, मतलब वो कंसंट्रेट कर ही नहीं पा रहा। जैसे अपन अभी बातें कर रहे हैं, अपना पूरा कंसंट्रेशन है, एक दूसरे के बात पे ध्यान दे रहे हैं, वहाँ पर ध्यान ही नहीं जा रहा है मेरा यार। चाय बनाते बनाते चाय बनाया ही नहीं, मतलब बाहर में जाए यार, नहीं पीना है, अच्छा है। ठंडा पानी का बॉटल निकाला, पिया, आ गया। एट द टाइम मैं बाहर आया, वहाँ पर लाइट बार बार बंद चालू बंद चालू होने लगी। अब लोग इसको अपन हॉरर मूवीज़ में भी देखे हुए हैं कि ऐसे होता है, बट ये कुछ हद तक मजाक भी है, कुछ हद तक सही है। देखो होता क्या है ना कि इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रिसिटी वो भी एक तरह की एनर्जी है, और जब बाकी सारी एनर्जी एनकाउंटर होने लगती है ना तो एनर्जी डिसबैलेंस होती है, तो वो उसका रीज़न होता है। वो पिक्चर में एक्चुअली मूवीज़ में सही दिखाया जाता है, बट उसके पीछे का लॉजिक नहीं बताया जाता है यार। और इसलिए, और जिस चीज़ का लॉजिक पता नहीं रहता है ना, तो इंसान दो ही चीज़ होता है, या तो अंधविश्वास पे बह जाता है या तो उसे ठुकरा देता है। जो अपने बीच में हिंदुइज्म जो पीछे हो गई थी, अच्छा हिंदुइज्म जब मैं बोलता हूँ तो बिल्कुल ये मत समझिए कि मैं कोई जात वो कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहली बात तो हिंदुइज्म कोई जात नहीं है यार, वो एक कम्युनिटी है। ये खैर दूसरा टॉपिक हो गया, अपन आते हैं असुर वाले चीज़ में जो अब मेन हो रहा है। किचन से आया, एट द टाइम बाहर आया, वहाँ की लाइट ऑटोमेटिकली बंद चालू बंद चालू होने लगी। अपन फिर ध्यान वहाँ से हटाए। आप मानोगे नहीं, मेरी फ़्लाइट रात की थी, ढाई बजे की फ़्लाइट थी जयपुर, साढ़े तीन बजे की जयपुर से फ़्लाइट थी मेरी। तो मैं रात में ग्यारह बजे से लेके डेढ़ दो बजे तक बालकनी में समय बिताया हूँ। इसलिए नहीं कि मुझे डर लग रहा है, इसलिए कि आप यदि पॉजिटिव और एक नेगेटिव ऑरा फील्ड रहेगा ना, आप चैन से रह नहीं पाओगे वहाँ पर। मैं सोने जा रहा हूँ, मेरे को मतलब मैं कम से कम पचास बार करवट बदलाऊंगा वहाँ पर जब मैं बेडरूम में सोने गया। किचन वाला तो हुआ, चलो मैं इग्नोर करके चल दिया, छोड़ यार जो भी हो उनको कोई दिक्कत नहीं, आप अपना काम करो, हमको आराम करना। तो बेडरूम में गए सोने के लिए, वहाँ मैं सो नहीं पा रहा हूँ प्रॉपरली, लिटरली बता रहा हूँ, जबकि मैं सुबह से थका हुआ हूँ, तीन दिन से मैं काम कर रहा हूँ, वहाँ पर आके सिर्फ दो घंटे दोपहर में सोया हूँ, उसके बाद भी मैं थका हुआ हूँ, मेरे को नींद नहीं आ रहा, मैं करवट ले रहा हूँ, नहीं सो पा रहा हूँ मैं। मैं क्या कोई इशू नहीं है भैया, अपन गए बालकनी में, दो से ढाई घंटा सिर्फ बालकनी में बैठ के मैं टाइम काटा हूँ। एट द टाइम मैं वहाँ से गया, ढाई साढ़े तीन बजे की फ़्लाइट थी, मैं ढाई बजे वहाँ से निकल गया। मुंबई कनेक्टिंग फ़्लाइट थी मेरी, छत्तीसगढ़ की डायरेक्ट फ़्लाइट वहाँ से नहीं थी।
मैं मुंबई पहुंच के जो कनेक्टिंग फ्लाइट थी तो वहाँ कुछ देर का हॉल्ट था, पता नहीं मेरा क्या मन किया, मैं वहाँ के ओनर, प्रॉपर्टी के ओनर को कॉल किया। एक्चुअली मैं ये बताने के लिए कॉल किया था कि भैया मैं चेकआउट कर गया हूँ, रात में मेरी फ़्लाइट थी। तो उसके बाद फिर मेरा कुछ और उनसे डिस्कशन करना, मैं जब किसी डिस्कस करता हूँ ना, भावनाओं में बह जाता हूँ मैं, क्योंकि यार मेरे को ना बहुत क्यूरियस टाइप का बंदा हूँ मैं। तो मेरे को क्यूरोसिटी हुई थी जानने की यार इनसे कुछ पूछा जाए। तो मैं पहले अपना परिचय दिया कि मैं ऐसा ऐसा प्रोफेशनल Vastu expert हूँ, आप अदरवाइज़ नहीं लोगे तो मैं कुछ पूछूँ आपसे। बोले बिल्कुल पूछिए। मैंने उनसे बोला आपके घर पे इस इस डायरेक्शन पे कभी कुआं था क्या? वेल बोले यार अभी भी है, यूज़ नहीं हो रहा लेकिन है। आपको कैसे पता? ऊपर से तो नीचे दिखता नहीं है और वो पूरा कवर अप है। मैं बोला है ना अभी। बोले हाँ यूज़ नहीं हो रहा लेकिन कुआं है। और 99.999% केसेस में जिस घर पे या जिस प्रॉपर्टी पे कुआं रहेगा वहाँ पर पैरानॉर्मल एक्टिविटी होगी। 99.999%। रीज़न असुर, ज़मीन को डिग कर रहे हैं अपन लोग, ठीक है, समझ रहे हो आप? वहाँ की एनर्जी ऑलरेडी डिसबैलेंस है यार, आप उसको और समझ रहे हो, वो एनर्जी डिसबैलेंस कैसे होती है, असुर का जन्म कैसे होता है? ये मैं वेब सीरीज वाले असुर की बात नहीं कर रहा हूँ, बट असुर का जो नीचे जन्म कैसे होता है, एक जियोपैथिक स्ट्रेस नॉर्मल अपना स्पायरलिंग चल रही है, एट द टाइम यहाँ पर हम पत्थर लगा दिए, वो उसका डायरेक्शन चेंज हो गया, अब वो सुर से असुर हो गई, वो डिस्टर्ब करती है। मैं बोला ठीक है यूज़ नहीं हो रहा है कुआं को तो क्यों रखे हो? बोलते कि नहीं यार रखे हुए हैं बस ऐसे ही। मैं बोला कि ठीक है, मैं क्योंकि यार वो प्रॉपर कंसल्टेंट में उनका था नहीं, ना ही उन्होंने मुझसे कंसल्ट किया, तो फालतू का किसी को ज्ञान देना अच्छा नहीं लगता। मैं बस अपनी क्यूरियोसिटी तो दूर कर रहा हूँ। मैं बोला कि आपके, क्योंकि उनका जो मैं Vastu वहाँ का चेक किया था, मेरे को पूरा चेक करके लगा, मैं बोला आपके घर से कोई कभी घर छोड़ के भागा है? कुछ कुछ सेकंड के लिए शॉक हो गया, बोलता आपको ये सब बात कैसे पता चला? बोला सर सॉरी उस चीज़ के लिए, बट क्या ऐसा हुआ है? तो हाँ छः साल पहले मेरा बच्चा भागा था, आ गया वापस, लेकिन भाग गया था। मैं बोला किसी की डेथ हुई आपके घर में? डेथ मतलब नॉर्मल डेथ नहीं, मतलब जैसे सुसाइड, या मैंने सुसाइड वर्ड यूज़ नहीं किया, अच्छा नहीं लगता। बाकी किसी की ऐसे अकाल मृत्यु और डेथ हुई है? तो बोले हाँ हुई है। मैं बोला किसकी? तो उनकी कोई एक दूर की रिलेटिव थी जो उन्होंने अपने घर लेकर आए थे, मतलब काम वगैरह कराने के लिए, नॉर्मल हाउस होल्ड वर्क कराने के लिए। बोले थे यार वो सुसाइड कर ली थी। मैंने बोला उनको फिर बॉडी का क्या किया आपने? तो उन्होंने कहा कि कुछ नहीं, उनके वहाँ से गांव से आए रिलेटिव, बॉडी हैंड ओवर कर दी। मैं बोला कुछ दाह संस्कार वगैरह? तो आइडिया नहीं है हमें। मैं बोला अच्छा ठीक है। तो बोलती थी लेकिन वो पागल थी। मैं बोला क्यों पागल थी? तो बोल रहे थे कि पागल इसलिए थी कि वो दिन में कम से कम दस से बारह बार चाय पीती थी। डॉट को कनेक्ट कर पा रहे हो आप? किचन में गया था चाय बनाने।
हम्म।
वो उस समय फील नहीं हुआ मेरे को। मैं जब वहाँ पर एयरपोर्ट पे बैठा हुआ था तब मेरे को पूरा डॉट कनेक्ट हो रहे हैं एक दूसरे के साथ साथ। बोला अच्छा ठीक है। फिर मैंने कहा कि घर का आप लोग का कैसा है अभी हालत? बोले मतलब किस से पूछ रहा हूँ मैं? बोला नहीं फैमिली स्टेटस है, पैसे तो कमा रहे हैं। मैं बोला पैसे का नहीं पूछ रहा हूँ मैं, रिलेशंस कैसे हैं आपके? तो बोलती है घर तो हमारा परिवार बहुत ज़्यादा बड़ा है, अंकल थे, बोले घर परिवार हमारा बहुत ज़्यादा बड़ा है लेकिन साथ कोई नहीं रहता, बस नाती नातिन है मेरे साथ। मैं बोला कि यार देखो कुछ चीज़ें हैं घर पे, आप वैसे मैं ऐसे आपका पर्सनल कोई वो नहीं कंसल्टेंट नहीं हूँ, बट फिर भी अपने साइड से बोल रहा हूँ कुआँ आप बंद करवाइए, घर में कोई एक प्रॉपर हवन करवाइए, उससे होगा ये। देखिए होता क्या है ना कि इंसान चले जाता है बट उसकी एनर्जी रह जाती है। अपन यहाँ पर सोफे में बैठे हैं, कुछ देर बाद अपन उठ के चले जाएंगे, लेकिन कुछ घंटे तक और बहुत टाइम तक अपनी एनर्जी यहाँ पर रहेगी, वो होता है। तो मैंने कहा कि अनुष्ठान वगैरह कुछ पॉसिबल, मैंने ऐसे फोर्सफुली नहीं कहा, मैं बोला कि जितना, और वो भी ट्रस्ट किया, क्योंकि देखो यार मैंने कुछ चीज़ें ऐसे ऐसे बताई ना, और भी चीज़ें जो मैं ऑन कैमरा डिस्कस नहीं कर सकता, बट चीज़ें ऐसे ऐसे बताई कि वाकई में मतलब सामने वाले को ट्रस्ट हो जाता है यार, और कुछ गलत तो है नहीं अगर आप किसी का भला कर रहे हो। मैं Vastu के फील्ड में क्यों आया? क्योंकि ये एक ऐसा फील्ड है ना जिसपे आपको पैसे के साथ साथ दुआ भी बहुत मिलती है। तो पहला तो ये एक पैरानॉर्मल था मेरे पास जो जयपुर में हुआ मेरे साथ।
तो भाई एक बात बताओ कि जैसे घर बना रहा है कोई, तो क्या अवॉइड करे कि ऐसी चीजों से दूर रहे, मतलब किस जगह पे क्या होना चाहिए, वॉशरूम का होना चाहिए?
देखो वॉशरूम वगैरह तो यार वो सब बात की बातें आ जाती है, है ना। खाना क्या खाना है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रहता है कि अपन को भूख कैसे लगी है, ठीक है। तो जब भी अपन लोग कोई नए लैंड, ये इंसान आजकल बहुत ज़्यादा गलती करता है, ये सब चीज़ एंशिएंट टाइम में बहुत अच्छे हुआ करते थे और अभी भी हो रहे हैं कुछ जगह, बट बेसिकली मेट्रो सिटीज़ में जितना मैं देखा हूँ, नोटिस किया हूँ, ये सब चीज़ लोग ना अवॉइड कर दे रहे हैं। आपने भूमि पूजन का नाम सुना होगा, घर बनने से पहले भूमि पूजन होती है, ठीक है, आज भी होती है, ऐसा नहीं है हर कोई अवॉइड किया, but majority of the people avoid कर देते हैं इस चीज़ को। भूमि पूजन का मेन रीज़न क्या है पता है कि आप एक प्रॉपर जगह में एक लैंड को आप वहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, वो कंस्ट्रक्शन करते वक्त वहाँ पर कितने जीव जंतु की मौत हुई होगी। ऐसा ऐसा जो अपन को दिखी, छोटी सी चींटी का एग्जाम्पल ले लीजिए, कीड़े का एग्जाम्पल ले लीजिए, तो ये तो कीड़ा और चींटी एक एग्जाम्पल है, उसके पहले भी वहाँ कितने लोगों की डेथ हुई होगी, हो सकता है किसी इंसान की भी हुई होगी, हो सकता है गाय या जानवर किसी की भी हुई होगी, तो उनकी एनर्जी वहाँ रह जाती है। जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि मरने वाला मर जाता है, बट उसकी एनर्जी चीख, अपन को कोई ज़ोर से एक थप्पड़ मारेगा अपन को चीख निकल जाएगा। तो जब कोई चींटी वगैरह कोई भी, कोई भी एक कीड़ा भी मरता है ना, तो वो तो चीखता होगा, फ्रिक्वेंसी एक वहाँ पर पैदा होती होगी। तो ऐसा उस लैंड पे कितनी एनर्जी हुई होगी, पॉजिटिव भी होगी, नेगेटिव भी होगी। तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए सबसे पहले तो भूमि पूजन कराया जाता है। भूमि पूजन जो प्रॉपरली आंख से अपना देखा होगा, मतलब भूमि पूजन होते हुए, उसमें पंडित या जो भी अनुष्ठान करता है उसमें ना क्या करता है, दो सांप का जोड़ा लगाता है। वो पंचधातु के या फिर चांदी के सांप रहते हैं, छोटे छोटे रहते हैं। एक्चुअली वो छोटा वर्क नहीं करता, उसका रीज़न सांप, अब लोग सांप लगाते हैं तो उसको अलग ज्वाइन कर देते हैं चीज़ों से कि यार ये सांप है, राहु बैलेंस कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। वो सांप लगाने का रीज़न ये है कि जो जियोपैथी स्ट्रेस की मैं बात कर रहा था अभी, जो एक स्पायरल मोशन में घूमती है, तो यदि वहाँ की जियोपैथी स्ट्रेस खराब होगी तो वो प्रॉपर मोशन में आ जाएगी। प्लस नाभि विधि होता है। नाभि विधि मतलब जो अभी मैंने बताया था ना, जहाँ जयपुर, जयपुर वाला केस, जहाँ का ब्रह्म खराब था, ब्रह्म स्थान ही वहाँ का ठीक नहीं था, तो नाभि विधि करता हूँ मैं। मैं बेसिकली रिकमेंड, मैं जहाँ भी Vastu करने आता हूँ ना, सबसे पहले मैं नाभि विधि करता हूँ, क्योंकि उससे eighty percent of the problem ऐसे सॉल्व हो जाती है। क्योंकि मेन
उसमें क्या होता है ब्रदर?
देखिए नाभि विधि ये होता है यार कि उस प्लॉट के अपन बीच सेंटर जहाँ से एनर्जी निकल रही है उसको ठीक कर देते हैं।
मतलब कैसे ठीक करते हो?
देखो नाभि विधि के बहुत सारे ना, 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 उसमें सब चीज़ आता है, सब चीज़ आता है उसमें, मंत्र उच्चारण भी आते हैं, कुछ तंत्र का पार्ट भी रहता है, और हमारी एक प्रॉपरली जो एक मतलब मेरी जेम स्टोन से मतलब देखो उस एनर्जी को अपन को बैलेंस करना है, तो वो, वो मतलब लोग पिरामिड से भी करते हैं, बहुत सी चीज़ें करते हैं।
पूजा करते हो, मंत्र पढ़ते हो, क्या करते हो?
मैं जो बेसिकली यूज़ करता हूँ वो अलग से एक ना पूरा उसका स्ट्रक्चर बना के रखा हूँ मैं, उसके अंदर अलग अलग बहुत तरह के जेम स्टोन्स रहते हैं, क्रिस्टल्स रहते हैं, धातुएं रहते हैं, यंत्र रहते हैं, यंत्र पे तंत्र का पार्ट आता है, तो वो उस चीज़ को बैलेंस करता है और मेजॉरिटी ऑफ द प्रॉब्लम वहाँ से ही सॉल्व हो जाती है। तो ये जितने हॉरर वाले किस्से हैं, एक और जो हुआ था छत्तीसगढ़ का केस है मेरे वहाँ का, और ये फैक्ट्री का केस है, तो उनको ये प्रॉब्लम आई थी बेसिकली कि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन पूरा नहीं हो पा रहा था। उन्होंने, अब देखो यार होता क्या है ना कि जब इंसान परेशान, बोलते हैं ना मरता क्या नहीं करता, वो जब मेरे पास आया तो बड़े परेशान होकर आया था, बोलते कि मैंने ये बाबा से वो करवा लिया, ऐसा करवा लिया, वो करवा लिया, कुछ नहीं हुआ। मतलब बाबा किए क्या? बोलते हैं कुछ नहीं, दो तीन बाबाओं से करवाया, कोई आके और डरा के चल दिया। देखो कभी भी अपन को किसी को डराना नहीं। मैं अपने क्लाइंट को आज तक जितने भी मेरा क्लाइंट का रिकॉर्ड रहा कभी, क्योंकि डरा कर पैसा नहीं कमाना है मेरे भाई, क्लियर बात है, अपना फंडा क्लियर है। तो उनका हुआ था मतलब बाबा ने किया क्या, आए कई बाबा डरा के चल दिए, कई बाबा बोले ये साया वो साया, मैं बोला ठीक किए कि नहीं ये बताओ, साया बोल दिए चलो ठीक किए, नहीं सर वो तो कुछ गाड़ वाड़ के चल दिए। तो गाड़ने वाड़ने से नहीं हो जाता यार, कुछ अभिमंत्रित नाम की चार्ज, जिसे हम इंग्लिश में चार्ज कहते हैं, तो वो चार्ज करना पड़ता है चीज़ों को, इंटेंट देना पड़ता है। जब तक आप चीज़ों को वाइब्रेंटली करोगे ही नहीं, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी। न्यूमरोलॉजी में भी, सॉरी बीच में न्यूमरोलॉजी का टॉपिक ला रहा हूँ, न्यूमरोलॉजी में भी बड़े आजकल लोग नेम चेंजिंग करते हैं, ये नेम वो करो, नेम चेंज वर्क करते ही नहीं जब तक आप उसको चार्ज नहीं करोगे। खैर आते हैं अपन लोग अब अपने हॉरर वाले पार्ट पे। कंस्ट्रक्शन उनका पूरा नहीं हो रहा था, मैं लैंड पे विजिट किया, एट द टाइम मैं वहाँ पर अंदर कदम रखा, मैं बोला कि आपका ठेकेदार बहुत बड़ा चोर है।
अगेन वो कोई भी ऐसा शौक हो जाता है ना, आपको कैसे पता? बोला है कि नहीं ये बताओ। हाँ यार, मैं बोला कि ठीक है आपको कैसे पता? मैं बोला वो सब छोड़ो, यहाँ पर वही एनर्जी इंटेंशन वर्क कर रही है, कोई जादू टोना नहीं हो रहा है यहाँ पर। मैं बोला कि बट आपको उसको निकालना नहीं है, काम आपको उसी से करवाना है, क्योंकि काम आपका वही करके देगा। बोलते हैं सर वो सब तो ठीक है बट काम तो पूरा हो। मैं बोला देखते हैं अपन लोग। उनका मैं प्रॉब्लम जो मेजर ये आ रहा था कि काम कंप्लीट नहीं हो रहा था, लेबर छोड़ के भाग जा रहे थे या फिर लेबर का एक्सीडेंट हो जा रहा था, मेजर एक्सीडेंट। जब मैं वहाँ पर विजिट किया था, मेरे विजिट करने के कुछ दिन पहले फोर्थ फ्लोर से लेबर गिर गया था। डेथ नहीं हुई उसकी, बहुत अच्छी बात है, बट बहुत ज़्यादा मतलब होता है यार एक एक्सीडेंट किसी का हो जा रहा है बार बार, तो ओनर को प्रॉब्लम हो गई होगा। तो वहाँ मैंने विज़िट किया, दो प्रॉब्लम थी वहाँ पर। पहले पहला जो मैंने कुआँ वाली जो बात कही थी, कुआँ साउथ ईस्ट डायरेक्शन पे था। साउथ ईस्ट यहाँ पर देखिए असुर की प्रॉब्लम तो लिंक कर रही है, कुआँ मैंने कहा कि जहाँ रहेगा पैरानॉर्मल एक्टिविटी होनी ही होनी है। दूसरी चीज़ साउथ ईस्ट जो डायरेक्शन रहता है वो फायर की जोन है। फायर की अब आग की जगह में पानी आ जाएगा यार तो प्रॉब्लम करेगा ही, आग बुझेगी। तो पहला तो कुआँ का प्रॉब्लम वो उतना मैटर नहीं करता था। कुआँ मैंने पूछा कि क्योंकि वो कुएँ में पानी नहीं था, मैंने झाँका ना, मैं नापा तो कभी था नहीं, वाला कितना गहरा कुआँ, चौबीस पच्चीस फीट कुआँ होगा, मतलब चौबीस पच्चीस फीट मायने रखता है, मतलब डबल थर्ड फ्लोर का घर आप मान के चलो ऑलमोस्ट। तो खाली था कुआँ। अब वहाँ पर पहला असुर का चीज़ें आता है। दूसरी चीज़ आप छोटे से एग्जाम्पल लीजिए कि वो कुआँ वहाँ एग्जाम्पल ले लेते हैं अपन लोग, देखे नहीं बट हो सकता है कोई जानवर गिर के मरा हो। अगेन यहाँ पर मर गया जानवर बट उसकी चीखें रह गई, ठीक है, असुर हो गया यहाँ, क्योंकि यहाँ से ही मेन प्रेत का चालू होता है ना, ठीक है। तीसरी जो सबसे बड़ी उसकी प्रॉब्लम थी, वो चीज़ वो दिखा नहीं रहा था मुझे। मैंने पूरा विजिट कर लिया उसका, पूरा फैक्ट्री विजिट किया, एक एक मतलब प्लेन एरिया भी जाके कर दिया। वो एक चीज़ दिखा, मतलब मेरे को कुछ एक फील हो रहा था कि मैं बोला कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है यार, वो प्रॉब्लम दिख नहीं रही, सिर्फ कुएं का तो प्रॉब्लम है नहीं यहाँ पर, क्योंकि कुआं काम रुकना अलग अलग चीज़ हो जाता है। तो फिर मैं बोला कि मतलब एक अंदर घुसे थे एकदम कॉर्नर में, पूरा ग्रीन कलर का पर्दा ढक के रखा है, डिम लाइट्स लगा कर रखा है, मतलब ये क्या चीज़ है। और वो खुद हिंदू है ना, वो वर्मा है, वो एक्चुअली हिंदुइज्म में आते हैं। तो मैं बोला ये क्या चीज़ है, बोले पूजा का जगह है। मैं बोला एक बार दिखाइए मेरे को पूजा का जगह। पर्दा उसने हटाया तो वो जैसे मज़ार होता है ना, मज़ार आपने देखा होगा,
मजार क्या होता है?
मोमेडन्स में एक मज़ार पीर बाबा का स्थल कहते हैं जिसे, समझ रहे हो ना, कि मतलब एक प्रॉपर स्थल रहता है।
समझ गया हाँ।
मज़ार तो प्रॉपर अलग हो जाता है। मज़ार जैसे ये होता है कि कोई ख़त्म हो गया उसे वहाँ पर गाड़ दिया, उनको फिर वहाँ पूजना चालू कर दिए। पीर का स्थल वो रहता है कि वो जो ख़त्म हुआ है उन्हीं के नाम से एक अपन स्थल बना देते हैं और उसको पूजना चालू कर देते हैं। मतलब ये क्या है, तो उसने बताया ऐसा ऐसा फलाना ठिकाना है वो। मैं बोला किसका है, तो कुछ तो एक नाम बताया, मैं नाम भूल रहा हूँ। मैं बोला कौन थे आपके कोई इष्ट देवता या आपके कोई मतलब कोई ऐसे जैसे होता है ना कि एक गुरु प्रॉपर। मैं बोला, बोला नहीं ऐसा तो मतलब कौन बताया, तो बोलता अरे एक दूर का रिश्तेदार था, वो आया, बोले तेरी फैक्ट्री चल नहीं रही है। उस समय फैक्ट्री थी उनके, मतलब जब काम चल रहा है कंस्ट्रक्शन चल नहीं रही है, तू ये कर दे। मैं बोला आपको कुछ फ़ायदा हुआ? बोलता सर इसके बाद फैक्ट्री बंद हो गई मेरी। मैं बोला ये गलत किया, कहते कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपना माथा कहाँ पर टेकते हैं।
अब उनका में प्रॉब्लम ये था कि उसने पीर का स्थान बना लिया था, पीर का पता ही नहीं कि वो पीर कौन है, और इन चलता फिरता आदमी बोल कर चले गया, उन्होंने बना लिया। अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हो सकता है, हो सकता है सपोज प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि जिसका वो बना हुआ है वो अपने ज़माने में क्रिमिनल हो। जिसको आप पूजेंगे आप वैसे बनेंगे। हिंदुइज्म में इतने सारे गॉड है, हर गॉड का काम अलग है। आपको ताकत चाहिए बजरंग बली को पूजिए, पैसे चाहिए लक्ष्मी जी को पूजिए, पैसे जोड़ने हैं तो लक्ष्मी जी पैसे नहीं जुड़वाएगी, लक्ष्मी जी चंचल है चलेंगी, पैसे जोड़ने हैं तो कुबेर देवता को पूजिए। जिनको आप पूछते हैं उनकी एनर्जी ग्रैब करने लगते हो। तो हो सकता है वो जिसके तरफ माथा टेक रहा था फैक्ट्री में, वो उनका हिस्ट्री नहीं पता है ना वो क्या था। तो मैंने वो हटवाया, मैंने बोला भैया इसे हटाइए, उस एरिया को अपन ने शुद्धिकरण की पूरा, वहाँ पर गंगा जल वगैरह छिड़क के पूजा वगैरह किया, सब कुछ किया, वहाँ का Vastu मैंने सेट किया, नाभि विधि अगेन मैंने वहाँ पर किया प्रॉपरली। और भी कुछ थे एरिया वो जो उनके ख़राब थे, बहुत एक्सटेंडेड जोन थे, कुछ जोन कट थे, सारे को ट्रीट किया। ढाई से तीन महीने बाद उनका कॉल, उस बीच कोई कॉल वॉल कुछ नहीं आया ना, मैंने भी नहीं किया, ध्यान से हट गया। ढाई से तीन महीने बाद उनका कॉल आया, बोले सर आना है आपको इनाग्रेशन में। बोला अरे वाह बन गया, बोला अरे सर बढ़िया बन गया एकदम अच्छे से, आप आइए इनाग्रेशन में। बोला बाकी प्रॉब्लम बोले सॉल्व हो गई। अब उनको सेकंड प्रॉब्लम आ गई। सेकंड प्रॉब्लम ये आ गई कि उन्होंने देखो यार मैं से Vastu प्लान नहीं बनाया था, बस प्रॉब्लम सॉल्व करवाया था, आगे का नहीं करवाया था। अब उन्होंने ये गड़बड़ कर दिया था, बोले कि सर ये तो कर दिया मैं और साइड में एरिया यहाँ पर मैं फ्लैट बना के बेचना चाह रहा हूँ, अब मैं बना तो रहा हूँ लेकिन बिक एक भी नहीं रहा है। और ट्रस्ट में उस फ्लैट को आप बाहर से देखोगे बहुत ज़्यादा अच्छा, मतलब इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव ना यार कि लगेगा कि जेब में पैसा हो तो अभी खरीद लें, पर उनका एक भी फ्लैट नहीं बिक रहा था। फिर वहाँ पर मैंने किया वो गड़बड़ क्या कर दिए थे अपन ने मेहनत से बढ़िया वहाँ का नाभि विधि वगैरह करके ब्रह्मस्थल को सेट करके गया, सर ने उसी के ऊपर पानी टंकी बना दिया। ब्रह्मस्थल में कभी कोई एलिमेंट नहीं आना चाहिए, बीच का स्थान खाली रहना चाहिए। आपके नाभि में प्रेशर पॉइंट डालूंगा, प्रेशर डालूंगा, आपको तकलीफ होने लगेगा एक समय के बाद। ब्रह्म बिंदु में उनका पानी टंकी आ गया, पानी टंकी शिफ्ट कराया। मैं बोला अब अब पूरा प्रॉपर उनका कंसल्टेशन चला ना, मैं बोला भैया अब आप पूरा बताओ कि प्रॉब्लम क्या है, आपको क्या चाहिए, क्या है आपका मेन प्रायोरिटी। तो उन्होंने कहा कि देखो सर मेरा ऐसा है कि मेरे को फ्लैट जल्दी बेचना है बस, और कुछ नहीं करना है। क्योंकि देखो कोई भी बिल्डर या किसी का भी क्या रहता है प्रायोरिटी, फ्लैट जल्दी बिक जाए। बहुत अच्छा एक डायरेक्शन होता है Vastu, Vastu में north north west direction, attraction की जोन होती है। मैंने कुछ नहीं किया, उनका वहाँ पर नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में प्रीमियम फ्लैट बनवा दिए। मैं बोला कि ये फ्लैट आप बनाओ, थोड़ा सा खर्चा लगेगा, ये बिकेगा, इसके रोलिंग से आप फिर इसको वो करो। और वो फ्लैट उनका बहुत जल्दी बिक गया। बोले कि सर थर्ड फ्लोर तक कंस्ट्रक्शन हो रहा था, बुकिंग आनी चालू हो गई, फ्लैट बिक गया उनका। तो ये भी एक है, मतलब देख रहे हो मतलब चीज़ें कैसे लिंक हो रही है। यहाँ पर एक पैरानॉर्मल की चीज़ों से वो सॉल्व हुई तो दूसरी प्रॉब्लम आई। देखो कभी भी अगर आपको Vastu में एक चीज़ जान के रखे, अगर आपको प्रॉब्लम सॉल्व करवाना है ना तो पूरी प्रॉब्लम को एक बार में खुल के बताइए, और कोई भी एक प्रॉपर कंसल्टेंट से आप कंसल्ट करिए। ऐसे किसी से भी आते हैं तो नहीं, हाँ मेरे से बहुत लोग मिलते हैं, मैं कभी किसी को बताते नहीं। रीज़न है ना कि आप बताओगे कुछ, वो समझेगा कुछ, करेगा कुछ।
तो कभी भी ऐसा चलते फिरते नहीं, बताना है तो पूरा एक कंसल्टेंसी लो पूरा अच्छे से, क्योंकि उससे प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व होती है और आपकी बाकी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपका जो रिक्वायरमेंट है वो पता चलता है। आजकल बेसिकली बिल्डर्स का ये बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है, sorry pardon me for my words, but बहुत बड़ा एक स्कैम चल रहा है। बिल्डर को भी पता नहीं हो रहा कि उसके साथ स्कैम हो रहा रहता है। आजकल आप नई एक प्रॉपर्टी फ्लैट या कहीं भी कुछ खरीदने जाओगे, बिल्डर्स आपको बोलेंगे या जो भी वहाँ का ओनर है बोलेगा कि ये ऑलरेडी Vastu डिज़ाइन किया गया है। और बिल्डर को ये चीज़ बात बोलता है इंटीरियर वाला। आजकल इंटीरियर वाले Vastu कंसल्टेंट बन के घूम रहे हैं, ठीक है। मैं किसी को ऐसा गलत नहीं बोल रहा हूँ, बट हो रहा है। देखो हर का काम अलग अलग रहा है। इंटीरियर का काम रहता है एक जगह की प्राण और जैविक ऊर्जा को जगाना, मतलब वहाँ की क्रिएटिविटी को बढ़ाना, और एक Vastu वाले का काम रहता है क्योंकि वहाँ की एनर्जी को चैनलाइज करना, तो काम अलग है। बट हो क्या रहा है कि इंटीरियर वाले बिल्डर्स को स्कैम कर रहे हैं, बिल्डर से आपने हो ही नहीं सकता। देखो यार बिल्डर की, लेट सपोज आप एक बिल्डर हो, मैं क्लाइंट हूँ जो मेरे को उस घर को कराना है, आपकी रिक्वायरमेंट अलग होगी, मेरे बिल्डर की रिक्वायरमेंट क्या आती है कि भैया मेरा फ्लैट बनाना है बिक जाए, आपकी Vastu अलग होगी, मेरी रिक्वायरमेंट अलग रहेगी। और एक अगर कोई बिल्डर आपको कहता है ना कि मैंने दस लोगों का फ्लैट बनाया है, दस लोग यहाँ पर रह रहे हैं और सब मैं Vastu सेट करके, पॉसिबल ही नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि भैया वहाँ पर दस लोग रहने जाएंगे, दस फैमिली वाले अलग अलग, तो उनकी रिक्वायरमेंट अलग रहेगी। कोई बैचलर लाइफ वाला जा रहा है उसकी रिक्वायरमेंट अलग है, कोई बिजनेसमैन रह रहा है एंटरप्रेन्योर उसकी रिक्वायरमेंट अलग है, कोई जॉइंट फैमिली वाला रिक्वायरमेंट अलग है। तो इस स्कैम से थोड़ा मेरे ख्याल से बचना चाहिए। यदि आप प्रॉपरली, अगर कोई बिल्डर कहता भी है तो डिनाई मत करो, बट एक अपने अलग से कंसल्ट करवा के आप
तो इस केस में हर फ्लैट की अलग Vastu होगी बेसिकली, है ना?
डेफिनेटली होगी। देखो मैंने जैसे कि अभी कहा कि रिक्वायरमेंट पे डिपेंड है यार, क्योंकि देखो अब जैसे मैं, मेरे को दिन भर पैसा दिखता है, है ना। लोग बहुत बुरा भला भी बोलते हैं कि पैसे पैसे की बात मैं करता हूँ यार, क्योंकि अच्छा है वो चीज़, ठीक है। देखो जो लोग कहते हैं ना कि पैसे ख़राब होते हैं, पैसा सही चीज़ नहीं, पैसा इंसान को बर्बाद कर देता है, ये वही कहता है जिनको पैसा कमाना नहीं आता है। फैक्ट बता रहा हूँ। और पैसे कोई बुरी चीज़ नहीं है यार, उसे सही जगह लगाना चाहिए। बाकी यही मेरा मानना है कि सबको अलग अलग कराना चाहिए। अब
भाई ये बताओ कि कलर्स कैसे इफेक्ट करते हैं हमारी लाइफ को?
कलर्स बहुत इफेक्ट करते हैं हमारी लाइफ को, और Vastu में इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। बेसिकली Vastu में हमारे लोगों को majorly south east, north west चार दिशा पता रहती है। कोई थोड़ा और डीपली चले जाए तो कार्डिनल डायरेक्शंस भी उससे पता रहती है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन मतलब नॉर्थ और ईस्ट के बीच का। बट ऐसा और भी बहुत सारे डायरेक्शन एंड जोन होते हैं। Vastu में अगर हम बात करें तो अगर कमर्शियल Vastu में जाए तो चौंसठ गेट होते हैं, चौंसठ योगिनी द्वार आपने सुना होगा, तो चौंसठ गेट होते हैं। तो खैर रेसिडेंशियल में तो उतना नहीं रहता है, रेसिडेंशियल में फिर भी कलर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हर डायरेक्शन के हिसाब से। कि कलर, इसका एक केस बता रहा हूँ, रिसेंट का केस है। हुआ ये था, उसमें भी इंटीरियर वाले ने खेल कर दिया था। अब इंटीरियर वाला अपने जगह सही है यार, उसको जगह को अच्छा बनाना है, अट्रैक्टिव बनाना है। एक क्लाइंट था, उनकी वाइफ डिप्रेशन में थी, बहुत परेशान थी, जो भी उनका रीज़न होगा।
परेशान थी वो मेरे वो मेरे पुराने क्लाइंट थे, यहाँ से डेढ़ दो साल पहले के क्लाइंट थे वो। डिप्रेशन में थी, उन्होंने नया घर बनाया, वो मेरे पास दोबारा आया हुआ, वो न्यूमरोलॉजी के क्लाइंट थे। खैर मैंने बोले सर वाइफ और ज़्यादा डिप्रेशन में चले गई है। मैं बोला एक बार घर विजिट करता हूँ मैं, क्योंकि मैंने न्यूमरोलॉजी से हर चीज़ करके देख लिया तो वर्कआउट नहीं कर रहा था। घर विजिट मैंने किया, उनकी वाइफ का room deep dark black colour, ceiling तक ब्लैक थी।
अरे तेरी।
अब कलर इतना ज़्यादा आप समझ रहे हो रोल प्ले करता है कि अगर अच्छे भले इंसान को भी एक आप नॉर्मल नोटिस करो ना कि आप एक ऐसे घर में छोटा सा रूम है जैसे, बट वो ब्राइट कलर वाइट कलर है, सोचो वहां पर आप ज़्यादा टाइम बैठ पाओगे एज कंपेयर टू बड़ा सा रूम जो कि ब्लैक कलर का पेंटेड हो, बहुत कॉम्पैक्ट फील होगा, आप ब्लैक कलर डिप्रेशन में ले जा लेगा आपको। ये पहला रीज़न है कलर का। दूसरा जो कलर थेरेपी आती है वो Vastu के डायरेक्शन के हिसाब से आती है। हर डायरेक्शन के एक प्रॉपरली एक पर्टिकुलर कलर बनाए गए, वो कलर के बदले वहां का अगर यदि एंटी कलर आ जाता प्रॉब्लम देगा। आपने सुना होगा बहुत लोगों को पैसे बहुत कमाते, पैसे जुड़ते नहीं है, क्या प्रॉब्लम जाता है ऐसे लोगों के 90% ऑफ द केसेस में आप खुद विजिट कर लो, मैं नहीं कह रहा हूं, आप खुद विजिट करो, कम, बीच में खड़े हो जाओ, कंपास से देखो साउथ ईस्ट डायरेक्शन या साउथ का एरिया, वहां पर उन लोग का या तो ब्लैक कलर पेंट होगा या फिर कोई ब्लू कलर या उससे रिलेटेड कलर पेंट होगा। क्यों इसमें प्रॉब्लम जाता है? साउथ ईस्ट जैसे कि मैंने अभी थोड़ा कहा वो फायर की जोन है, अग्नि, अग्निकोण है, हिंदी पे उसे अग्निकोण कहा जाता है, फायर एलिमेंट का जोन है, जो कि ब्लैक कलर है, ब्लू कलर है या इससे रिलेटेड कलर है, उसे हम मतलब वाटरी कलर माना जाता है, वाटर से रिलेटेड कलर माना जाता है। तो अगेन यहाँ पर साइकोलॉजिकली गेम जाता है यार। एक्चुअली आप फायर की दिशा में पानी ले आए, आग बुझ गई, प्रॉब्लम। ऐसे जिनके घर रहते हैं उनके घर में बेटियों के शादी में भी प्रॉब्लम आता है, बेटे के में भी आता है, ज़रूरी नहीं बेटी। देखो शादी हो गई, पैसे कमाने हो गए, ये सब एक फायर की एक्टिविटी है। इंसान, मैं क्यों कहता हूँ हर बार लोगों को, मेरे जितने भी क्लाइंट है, मैं सबसे पहले ये कहता हूँ कि भैया वर्कआउट करो, पसीना बहाओ। वर्कआउट मतलब ज़रूरी नहीं जिम जाओ, आप कुछ भी वर्कआउट करो, स्विमिंग कर लो, आप जॉगिंग कर लो, योगा कर लो, बट पसीना बहाओ। उससे होगा क्या, मैं कोई ये नहीं कि पसीना बहाना है तेरे को तेरे बॉडी से। द थिंग इज दैट कि जब आप कोई एक वर्कआउट करते हो तो आपके बॉडी में फायर इवोक होती है और आपके अंदर फायर रहेगी, आप हर टाइम एक्टिव रहोगे, आपका दिमाग प्रॉपरली वर्क कर पाएगा, चाहे वो आप काम पे वर्क कर रहे हो या फिर आप पर्सनल लाइफ पे, आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिवली वर्क कर पाओगे। और फायर सबको अपने अंदर की इवोक रखनी भी, जितने लोग कहते हैं ना हम डिप्रेशन में हैं, हम लो फील कर रहे हैं, इनकी फायर बुझ जाती है। तो सबसे ईजी रेमेडी रहता है, थोड़े देसी रेमेडी आप लोग को सुन के, मेरी रेमेडी ऐसी रहती है, मैं कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं ये उच्चारण करो ये, मेरी रेमेडी बड़ी ईजी रहती है यार, कुछ नहीं आप वर्कआउट करो। कई लोग तो बोलते हैं ये क्या है, ये सर वर्कआउट है कोई रेमेडी, मतलब करके तो देख, आता है इक्कीस दिन बाद सर ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। तो ऐसे वर्क करती हैं चीज़ें।
अच्छा भाई, मैं नोटिस कर रहा हूँ आपने अपने हाथों में अंगूठियाँ पहनी हुई हैं, एक माला भी पहनी हुई है, इनका क्या सिग्निफिकेंस है?
ये जेम स्टोन्स का बताओ भाई।
देखिए पहले ये तो ये माला नहीं, एक्चुअली ये सारे चीज़ें Vastu न्यूमरोलॉजी, देखो हर चीज़ एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है।
ये भी Vastu का पार्ट है।
मैंने कहा ना कि मेरा कोर तंत्र है। अच्छा तंत्र मतलब ये मैं क्लियर कर दूँ ना तो लोग मेरे को एक वो तांत्रिक वाला समझने लगेंगे। देखो तंत्र इन द सेंस कोई जादू टोना नहीं होता। तंत्र जिसने तंत्र डिस्कवर किया था वो थे शिव, शिव जी।
उन्होंने तंत्र का डिस्कवरी किया यूनिवर्स के भलाई के लिए। उन्होंने अपने सप्त ऋषि, आपने सुना होगा, सात ऋषि मुनियों को वो चीज़ सिखाई, वो विद्या, फिर वो आगे बढ़ी। बट वो तंत्र को मैंने इसलिए कंटिन्यू नहीं किया क्योंकि तंत्र ना आपको एक अकेलापन में ले जा लेता है। आप प्रॉपर तंत्र तब कर पाओगे जब आप खुद में मगन हो, आप दुनिया अनसोशल हो जाओगे, और वो चीज़ मुझे पर्सनली नहीं होना था, इसलिए अवॉइड किया। अगेन अब आते हैं, इस पे आते हैं, तो ये Vastu न्यूमरोलॉजी सब चीज़ से एक दूसरे से इंटर रिलेटेड ही है। अब ये वर्क कैसे करती है कि ये पहली बात माला नहीं, ये क्रिस्टल ब्रेसलेट कहते हैं इसे। मार्केट में आजकल बड़ा ट्रेंडिंग में है, बट लोगों को पता ही नहीं कि एटी परसेंट फेक मिलता है, प्लास्टिक के देते हैं। खैर, और अपना आइटम ऐसा है कि आप मेरे से, मतलब मैं ये चैलेंज करता हूँ कि not only in India, world wide कहीं भी लैब में, कोई भी एक सर्टिफाइड लैब में आप टेस्ट करवा लो, डुप्लीकेट निकला, रियली डुप्लीकेट निकला, ऐसा नहीं कि आप मेरा चीज़ लेके कुछ और, तो सारी जिम्मेदारी मेरी। आज तक ऐसे नहीं हुआ।
इसका पहले रोल बताओ एक बार, रोल।
सिग्निफिकेंस रोल जो आते हैं, ये जो क्रिस्टल हो गया, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ये मैंने रुद्राक्ष ब्रेसलेट पहना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से आते हैं, जो अपना अंगूठी है, इसके भी अपन लोग को लेके बहुत बड़ा मिथ है लोगों के मन में कि अंगूठी पहना है, जादू टोना, पूजा पाठ, भगवान, ऐसा नहीं है यार, ये कलर थेरेपी पे वर्क करता है। लोग पिछले ज़माने में जो अपग्रेडेड पंडित सो कॉल्ड नहीं हुए हैं, वो कुंडली देख के, राशियाँ देख के ये सब चीज़ रिकमेंड करते थे। अभी एक्चुअली आजकल ये होता है ना, जो अपग्रेडेड वर्जन है ये है कि लोगों की प्रॉब्लम को देखकर रिकमेंड किया जाता है। भैया आपकी प्रॉब्लम, आपको प्यास लगी है तो मैं आपको बिरयानी खाने के लिए क्यों दूँ? खाने से आपकी प्यास थोड़ी ना बुझेगी, आपको प्यास लगी है पानी की तो मैं पानी दूंगा तो ही बुझेगी। तो आजकल उस चीज़ों से दिया जाता है। और ये वर्क कैसे करती है, ये कलर थेरेपी पे वर्क करती है। जैसे कि आपने देखा होगा किसी को गुस्सा आता है तो वो मोती पहनते हैं वाइट कलर का इस उंगली पे, वो सबसे ईजी एग्जांपल है इसलिए मैं उसका दे रहा हूँ। वो वर्क कैसे करती है, वो मोती जो है उसे हम चांद का सोर्स मानते हैं, मून का सोर्स। मून ठंडा मतलब एक शीतल देने वाला प्लेनेट माना जाता है। मून भी एक प्लेनेट ही है, ठीक है, though it is an satellite, but वो एक प्लेनेट ही है, एक लूनर बॉडी है वो। तो एट द टाइम हम मून का स्टोन पहनते हैं, वो कहीं ना कहीं एनर्जी ग्रैब करती है। कहते हैं ना वो हम कि जैसे ब्लैक जो पहनता है, गर्मी पढ़े थे बचपन में अपन, और ये चीज़ नोटिस, जो ब्लैक पहनता है हीट एब्जॉर्ब करता है, एनर्जी यहाँ पर भी वर्क कर रही है।
मच्छर ज्यादा खाएंगे ब्लैक पे ज्यादा।
मच्छर ज़्यादा आएंगे, हीट एब्जॉर्ब करेगा, गर्मी ज़्यादा लगेगी, एनर्जी का खेल है। तो सेम वैसे ही जेमस्टोन भी क्या कर रहा है, आपकी मून से एनर्जी ले रहा है। ये मैं मोती की बात बता रहा हूँ, वो एनर्जी लेके मून की शीतलता आप पे प्रदान कर रहा है। तो वैसे हर जेमस्टोन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे ये मैंने पहना, ये जुपिटर का, ये मेरा जुपिटर स्ट्रॉन्ग रखता है, ठीक है। अब आते हैं अगर अपन क्रिस्टल पे आते हैं तो ये दोनों सेम वर्क करता है। क्रिस्टल भी हमारी सेम वर्क करती है, जेमस्टोन भी सही वर्क करती है और सेम वर्क करती है। बट होता क्या है, देखो आप ओरिजिनल जेमस्टोन लेने जाओगे ना मार्केट में, आजकल लोग तो वैसे पंद्रह पंद्रह सौ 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 रुपये में भी कई लोग बेच दे रहे हैं जेमस्टोन। मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि अगर जेन्युइन जेमस्टोन आपको लेना है तो वो मिनिमम प्राइस रेंज उसकी होती है बाईस से पच्चीस हज़ार।
मिनिमम। ओरिजिनल अगर जेन्युइन लेना है आपको तो कोई भी चीज़ जेन्युइन ही पहनना चाहिए। तो अब जेम स्टोन यार बीस पच्चीस हज़ार एक नॉर्मल मिडिल क्लास के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, तो वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो उनके लिए ये चीज़ डिस्कवरी हुई है, क्योंकि ये भी सेम वर्क करती है। ये भी वही जन कलर थेरेपी मैंने कहा ना, जैसे कि मोती का एग्जांपल दिया था, मून की एनर्जी को, सेम ये वर्क करती है। और हम ऐसा है जैसे कि ये वाला जो मैं पहना, ये तो चलिए एक जनरल ब्रेस ब्रेसलेट है, इस पर रुद्राक्ष है, इसका मेन वर्क रहता है आपका ऑरा क्लीन करना, ठीक है। इसमें क्लियर कॉर्ड्स भी यूज हुए, ऑरा क्लीन करता है। अब ये वाला जो ब्रेसलेट है ये प्रॉपर क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनती है, ये मैंने अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया बेसिकली।
क्या है आपका रिक्वायरमेंट इसमें बताना एक बार।
पैसे पैसे पैसे, वेल्थ, मनी, तो उसके हिसाब से ये चीज़ डिज़ाइंड है।
ऑल राइट।
और ये आपके लिए अलग डिज़ाइंड होगा, क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट लेट अस सपोज, देखो पैसे की भी रिक्वायरमेंट हर के लिए अलग होती है। कईयों को पैसा चाहिए था रोलिंग करने के लिए, कईयों को वेल्थ एसेट के लिए पैसा चाहिए रहता है। लेट अस सपोज आपको एसेट बनाना है, आपके लिए अलग ये डिज़ाइन होगा। मुझे रोलिंग पे घुमाना है, मेरे लिए अलग डिज़ाइन हुआ। वैसे मार्केट में आजकल ये भी बहुत बिक रहे हैं, बट होता क्या है ना पता है, एक बस एक जनरल जैसे कि लोग बेच दे रहे हैं हेल्थ इश्यूज़ के लिए, इसके लिए। भाई जब तक क्लाइंट की पर्सनल चीज़ें पता ही नहीं चलेंगी, कंसल्ट आप करो, आप मेरे से प्रॉपर आप मेरे को अपनी प्रॉब्लम बताओगे नहीं तो मैं कैसे डिज़ाइन कर पाऊंगा। तो हम फिलहाल बेसिकली क्लाइंट के सेटिस्फैक्शन पे वर्कआउट कर रहे हैं कि कोई क्लाइंट आ रहा है, वो अपनी प्रॉब्लम बता रहा है, तो अगर वो बीस पच्चीस हज़ार नहीं वो खर्च कर पा रहा है तो डेढ़ दो हज़ार में भी उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही, तो कोई इशू नहीं है। तो ये ऐसे वर्क करता है।
भाई मज़ा आ गया यार बात करके आपसे, बहुत कुछ आज हमने नया सीखा एंड I am sure हमारी ऑडियंस को भी बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। जस्ट बाय चांस अगर हमारी ऑडियंस कुछ रीच आउट करना चाहती है आपको, तो आपके जो भी डिटेल्स हैं वो आप हमें दे देना, हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, ऑडियंस के लिए बहुत आसान हो जाएगा।
डेफिनेटली,
और वैसे भाई दिखने में काफ़ी यंग है, लेकिन हमने भी एक्सपेक्ट नहीं करा था इतनी नॉलेज इनके पास है, तो हमने कहा यार आओ बात करते हैं पॉडकास्ट पे, हमारी ऑडियंस को नई नई चीज़ें सुनना बहुत पसंद है। और अगर आपके घर में भी कोई भी प्रॉब्लम चल रही है जो पैटर्न में आप नोटिस कर रहे हो, तो ज़रूर आप उस बारे में सोचिए कि कुछ कुछ एनर्जीज़ तो हैं हमारे आसपास और वो करेक्ट हो सकती है, पॉजिटिवली टर्न आउट हो सकती हैं। तो और जो आपकी क्वेरीज हैं इस पॉडकास्ट को देखने के बाद वो आप इन्हें इंस्टा पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं, इनका इंस्टाग्राम भी हम डाल रहे हैं और यूट्यूब चैनल आपका जो है उसका गोल्ड बटन यहाँ स्क्रीन पे आ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली, हाँ जी वो भी
ये आपके स्टोन्स और ये लेने की, क्रिस्टल्स लेने की कोई वेबसाइट है आपकी या क्या?
डेफिनेटली वेबसाइट है, उस पर वर्कआउट चल रहा है। एक्चुअली ई कॉमर्स वेबसाइट मैं थोड़ा उससे ज़्यादा हाई उसमें बनाना चाहता हूँ ताकि जो इंडिया से बाहर हैं वो भी परचेस कर पाए, तो उस पर वर्कआउट चल रहा है।
अच्छा।
बट बेसिकली अभी जो हो रहा है वो डायरेक्टली हमारी टीम से आप कनेक्ट कर सकते हो, इंस्टा पे भी डीएम कर सकते हो, डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो, वो डायरेक्ट अपन
डन है, तो वो भी हम मेंशन कर देंगे डिस्क्रिप्शन।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अपना नंबर बहुत ईजी है, एट डबल फाइव, बाकी का पूरा नंबर तीन, आखिरी में छः।
अच्छा।
बहुत बढ़िया।
ऑसम। तो चलो भाई, जनता को अगर मज़ा आया तो अपने हिसाब से लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना और भाई को जरूर फॉलो कर रहे हैं इंस्टाग्राम पे। And that is it, do subscribe to the channel also.
मिलते हैं आपसे।
Okay जी, बाय बाय।
Bye bye.